well it's day 3 and आज तीसरा दिन है और Pokemon XYZ के लिए भी तीसरा दिन है इंडिया में and आज जो है थर्ड एपिसोड आयर हुआ था जिसका नाम है Giga Battle with Mega Results तो Mega Results को नाम सुनके आप लोग समझी सकते हूं कि इस एपिसोड में Mega Evolution को डीटील के अंदर जाके खंगाला गया है तो Mega Evolution के ओपर एपिसोड है Second episode इतना जादा जो है heavyweight contain नहीं कर रहा था ऐसा बहुत लोग ने बोला कि जो first episode contain कर रहा था बट ये एपिसोड उस चीज को खतम करने आगे है क्योंकि इसमें Mega Evolution के बरबाद की है क्योंकि Second episode आएगे से एक filler episode था बट उसमें भी मज़ा आया क्योंकि बहुत अच्छा ही था वह वैसे भी तो ये उससे जादा और अच्छा है क्योंकि इसमें Mega Evolution की बात है तो reaction चालो करते हैं बात करते हैं क्या हुआ एपिसोड में आप लोगो कैसा मुझे कैसा लगा इंडिया में देखने मिल जाए और ये आप लोगों का खुद का चैनल है तो आप लोगों को आप चिस पोके फैंस मिलते गमेंड में और साथ में अगर आप मेर से जुटना चाहते है और अच्छे से तो इंच्छा पे आजओ आजाओ एडड़े डानमेड इसेंबल आईड मेड रहे हैं और जो पोकी फैन्स है उनको बताए होगा सेवन एपैसोड में एक सउन्ते किया होने वाला है जिस जिसको पताया है मैं आपलोगो पका रिप्लाइ करने की कुशिश करूँ ग तो लेट्ससें एपिसोड में गया होता है हमारे heroes ट्राविल कर रहे होते हैं फिर वो एक help की पुकार सुनते हैं और फिर वो एक woman को ढूंडते हैं जिसका leg वो श्टक होता है एक rocky crevies में और उसको free करने में काम्याब हो जाते हैं फिर वो उन्हें दिखाती है mega stone जिसके बारे में वो search कर रही थी हाद में बदा चलता है यह तो ब्रॉक की बना ब्रॉक के यहां पर survive कर रही है वेल जोकस अपार्ट फिर वो उन्हें प्रॉफेसर सीका मौर के बास ले जाती है और सीका मौर जो है बहुत ही important आदमी है क्योंकि यह जब जब आते हैं तो mega evolution को बहुत deeply study किया जाता है बहुत सारी जो है एकदम गरमाल हो जाता है जब भी प्रॉफेसर सीका मौर की entry होती ह Pokemon XY Series में और XYZ में भी इनका बहुत बड़ा रोल है और मैं आपे बात करना चाहूंगा सीका मौर सर की voice जुकि बहुत अच्छी है एकदम सूट कर रहे है वेल सूट है उनके character पे हिंदी voice तो dubbing के मामले में एकदम टॉप नौच चली रहा है XYZ सो एल एपिसोड की में जो concept है वो है Mega Evolution की bond को दर्शाना जहांपे प्रोफेसर सीका मौर जिनको बहुत कुछ पता है प्रोफेसर स्वरी Mega Evolution के बारे में वो पताते है कि Pokemon को Mega Evolve करने के लिए bond कि इतना जर्द जरूरी है Without bond it is not possible for anybody to evolve his Pokemon into Mega Evolution और ऐसा ही होता है कि जो Nurse Joy की Odino होती है जब Team Rocket उन पर अटाक कर देते हैं और वो एक Makuhita जो injured होता है उसको हील करने की कोशिश कर रहे होते है अस लोग प्रोफेसर सीकाम और Nurse Joy की हेल्प कर रहे होते है और तब जो अटाक हो जाता है तो अचानक सी Odino Joy Megavolv हो जाती है तो वो ऐसा इसलिए होता है Because the bond between Nurse Joy and Odino was so strong that it resulted in Mega Evolution और Mega Evolv Odino Team Rocket को एक गवर फिर से हरा देती है तो वेल इस Episode में Mega Evolution की उपर बात थी हम लोगो और डीटेल्स पता चली और धीरे धीरे नहीं bond evolution की दरफ जा रहा है तो उसके बारे में जादा बात नहीं करूँगा आप लोगों मैंने comment करने बोला है उस Episode के बारे में क्या होने वाला है तो Mega Evolution का bond जो है Bond Evolution का bond जो है वो similar है kind of but bond evolution थोड़ा जादा अच्छा लगता है जब compare to Mega Evolution आश वाला and फिर Professor Sikamaur की मुलाकात होती है Zygarde के सेल याने की Squishy से and वो गनफेस करते हैं कि मैं जानता ही नहीं कि यह क्या चीज है मुझे नहीं पता है मैं इसको पहली बार देख रहा हूँ मतलब Squishy क्या चीज है उनको अभी वी क्लियर नहीं है अगर वो Zygarde को देखते हैं तो शायद समझ पाते क्योंकि Squishy की ना तो entry Pokedex में वो एक unknown species है अभी के हिसाब से and आगे जाके उसका बहुत बड़ा रोल होने वाला है तो इसलिए एपिसोड के राद बने रहो लेटेश्ट एपिसोड देखो बारा बज़े सूपर हम गामा पे Pokemon XYZK and consistent रहो ताकि आप लोग को story cover up करने में आसानी हो बाकि मैं तो हूँ यहाप लोग को समझाता हूँ हर एपिसोड की बारे में आके बात करते हैं हम लोग उसलिए सब्सक्राइब गरके बेल लाकन आउन कर देना एंड एन प्रोफिसोड करते हैं कि वो लैब में जाके इस चीज के उपर और रिसर्च करेंगे Mega Evolution और Squishy जो भी चीज़े होती उनके उपर जाके बात करेंगे उसके बाद हमारे जो Heroes होते हैं यानि कि Ash और साथ में Heroine Serena उसके साथ Clement or Bonnie और Squishy निकल जाते है Snowbell City की ओर ताकि Ash अपने Carlos League की जर्नी को और जादा enhance कर सकी इंप्रूव कर सके और Carlos League के जाने में और करीब आ जाए वो तो करीब तो किसी और चीज के यह आ रहा है वो तो उसके बारे में हम बात में बात करेंगे बट आज के लिए इतना है हो आप लोको मज़ाया होगा वीडियो को लाइक करना शेयर करना और कमेंट में बताना कि आप लोको यह एपिसोड कैसा लगा है यह बात में बात में हमारी बंदी तो हर एकसाइटिंग होई जाता है उसके वज़े से उसके अलावा वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब कर दिया चैनल को मैं मिलता है नेक्ट वाली वीडियो में जब तक के लिए गुडबाय टेक के लिए लव यू आएगा हॉड़ जाँ टेक करेंगे से बात में इन पुड़े जाता है वीड़ेस आएटींग होईग जाता है जाता है कर दो हमारी उसके वीडियो करेंगे से विपनोगा चैनल को मत वाइगे।